हेलो मैं यूटूब फेमिली कैसे हो आप सब बनाने जा रहे हैं जिसमें मैं एक कब गेहूं की आटा ले रही हूं फिर उसमें मैं अंज्वाइन ले रही हूं फिर उसमें मैं गरम मसाला ले रही हूं उसके बाद हम कस्तोरी मेथी एड़ कर देंगे उसके बाद रेट सिलिस इसको कुटके मैं डाली हूं उसके बाद मैं ऑल्डोंगी अपके पास है तो डाली अगर घी है तो घी भी डाल सकते हैं उसके बाद जो हम बना के रखें थे न रहुआ के न गेहों के आटे का पेष्ट उसको निकालेंगे थोड़ा सा और उसमें घी लगा के उसको अच्छे से फेट लेंगे यह हमारा तैयार हो गया है उसके बाद जो बचा हुआ आटा है उसमें हम पानी डाल के एक दो तैयार कर लेंगे मुझे कमेंट में जरूर बताईएगा कि आप यह रेसेपी को बनाए हैं कि नहीं बनाने के बाद आपको कैसा लगा इसको भी बताईएगा यह हमारा डो तैयार हो गया है लगबग उसके बाद थोड़ा सा आटा ले लेंगे और इसको बेलन की सहाथा से अच्छे से बेल लेंगे अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में जरूर बताईएगा कि यह रेसेपी आपको कैसा लगा तो ऐसी हम तीर रोटी तैयार करेंगे यह मेरा सेकंड है उसके बाद यह हमारा ठाड दरूरे तैयार हो रहा है यह भी पोग गयासे उसके बाद इस रोटी पे हैं और दूसरु रोटी को रखेंगे अच्छे से भाद फिर इस पेश्ट लगा लेंगे और चारो तरफ अच्छे से मिलाएंगे, लेकिन मानिएगा आप एक बार इसको ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, ये चारो तरफ ही हो गया है, अच्छे से इसको मिला लेंगे और थोड़ा शिप का लेंगे, उसके बाद ये मेरा तीछरे रुटी उ लेंगे, सारो तरफ को अच्छे से कट कर लेंगे, उसके बाद ये दोनो कॉर्णनर दीख रहे है ना, उसको ऐसे हम लोग मिला लेंगे, और सामने तरफ को जो भाग दिख रहा है ना उसको हम लोग ऐसे चिपका लेंगे ताहिए निकले ना यह हमारा रेटी रेडी हो गया है देख सकते हैं उसके बाद एक कड़ाई में हम तेल लेंगे उसके बाद इसको डाल लेंगे इसको मेडियम फ्लेम में ही पकाएं ताकि अच्छे से पकें यह हमारा रेडी हो गया है चलो इसको आपको देखाती हूं कि इतना क्रंची बना है यह देखिए सौफटा है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक किजिए बाद